Welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप IGNOU टी जून 2023 का ऑनलाइन एग्ज़ाम फॉर्म फिल कैसे करोगे। इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप IGNOU June 2024 का एग्जामिनेशन फॉर्म फिल ऑनलाइन कैसे करोगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि और भी हेल्पफुल कंटेंट आप तक पहुंच सके। तो यहाँ पे आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन, पीसी या कंप्यूटर के ब्राउज़र में। इस वीडियो में आपको मैं मोबाइल फ़ोन में ही दिखा रहा हूँ ताकि आपको भी आसानी होगी। यहाँ पे आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा IGNOU. IGNOU सर्च करने के बाद आपके सामने ignou dot A C dot in का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, आपको ओपन कर देना है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक दे दूंगा, वहां से आप क्लिक करके डायरेक्टली साइट पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, टर्म एंड एग्जाम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, या आप exam dot ignou dot A C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट सर्च करना है और आप डायरेक्टली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोट जो कि आपको इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि आप फॉर्म फिल कैसे करोगे, आपको यहाँ से क्लोज़ कर देना है। यहाँ पे आपको आपकी सब्जेक्ट फ़ीस जो है वो दिखा दी गई है। आपका जो लास्ट डेट है वो 31 मार्च 2024 रहने वाला है। आपको चाहिए जल्दी फॉर्म फिल करना क्योंकि बाद में आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर्स है वो फुल हो जाते हैं। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पे I have declare पे क्लिक करना है और proceed to fill online examination form पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से अपना इनरोलमेंट नंबर फिल कर देना है, जो भी आपका इनरोलमेंट नंबर होगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपना प्रोग्राम सेलेक्ट कर देना है, जो भी आपका प्रोग्राम होगा यहाँ से आपको वो सेलेक्ट कर देना। प्रोग्राम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना रीजनल सेंटर, जो भी आपका रीजनल सेंटर होगा वो सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर जो होगा वो रीजनल सेंटर होगा, ना कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर आपका। उसके बाद आपको यहाँ से अपना सिक्योर कोड फिल करना है। आपको यहाँ पे अपना सिक्योर कोड फिल करना है। सिक्योर कोड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपका एनरोलमेंट नंबर, आपका प्रोग्राम और आपका नेम यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे अपना एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट कर देना। आप जहाँ पे अपना एग्जामिनेशन रखना चाहते हो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको बता रहा है कि आप अपना एड्रेस जो है वो चेंज करना चाहते हो। अगर चेंज करना चाहते हो तो यस पे क्लिक करना हो। अगर आप अपना एड्रेस चेंज नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ से नोट डाल सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी होगी, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी वो यहाँ पे आपको डाल देनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको यहाँ से अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। ईमेल आईडी फिल करने के बाद आपको यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट कर देना है, जो भी आपका जेंडर होगा। उसके बाद आप अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यस कर दीजिए, अगर नहीं हो, आपको कोई डिसेबिलिटी नहीं है तो आप यहाँ से नो कर दीजिए। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, जो आपका मोबाइल नंबर जो है वो वर्क कर रहा है। ईमेल आईडी फिल करना है।
मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों फिल करने। उसके बाद आपको यहाँ पे आधार नंबर फिल करना है जो कि ऑप्शनल है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो फिल कर दो, अगर नहीं है तो ये ऑप्शनल है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक चीज़ जो है वो मैंडेटरी कर दी है जो कि है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट यानी ABC ID card number जो है यहाँ पे आपका मैंडेटरी कर दिया। मैंने इसके ऊपर वीडियो बना दी है कि आप IGNOU ABC account number create कैसे करोगे, यानी कि एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट का जो अकाउंट नंबर है आप ऑनलाइन क्रेडिट कैसे करोगे अपने मोबाइल फ़ोन से। मैंने इसके ऊपर वीडियो बना दी है, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूंगा, वहां से आप क्लिक करके डायरेक्टली आप वीडियो देख सकते हो कि आप academic bank of credit account number यानी ABC ID number create कैसे करोगे। मैं आपको ऊपर आई बटन में भी दे दूंगा वीडियो की लिंक, आप वहां पे इस पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हो। मेरे यूट्यूब चैनल पे भी वीडियो अवेलेबल है कि आप IGNOU की ABC ID create कैसे करोगे। आपको यहाँ पे click here to enter change ABC ID वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बता रहा है do you have ABC ID, आपको यहाँ पे यस क्लिक करना है। आपको यहाँ पे अपना जो ABC ID number है वो फिल करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले एक ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका जो एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपने सब्जेक्ट सेलेक्ट कर देने हैं, जो भी आपके सब्जेक्ट होंगे। सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से ध्यान से अपने सब्जेक्ट फिल कर देने हैं। सब्जेक्ट फिल करने के बाद आपको यहाँ पे जो आपका असाइनमेंट सबमिटेड का है आपको यहाँ पे यस ही क्लिक करना है, नो आपको यहाँ से क्लिक नहीं करना होगा क्योंकि यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका यस ही आएगा। उसके बाद सारे डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आ रहा है सबमिट का, आपको इस पर क्लिक सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म डिस्प्ले हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से अपनी पेमेंट कर देनी है। जितने भी आपको यहाँ पे पेमेंट शो हो रही है, यहाँ पे आपको पेमेंट गेटवे वन पे क्लिक करना है। उसके बाद आ, आप यहाँ से पेमेंट गेटवे टू भी ऑप्शन आ रहा है, आप वहाँ पे भी क्लिक करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे पेमेंट गेटवे वन पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद पे नो पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको आ, फिर पे नो पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपना credit card, UPI, Google Pay या आपके पास यहाँ पे नेट बैंकिंग अवेलेबल है तो आप अपनी पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट करने के बाद आप का जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank.